गाइस आज हम SERVER को पढ़ेंगे। What is server? Server एक मेन computer है किसी भी नेटवर्क पे that fulfill the request of other computers. Server is the main computer of any network that fulfill the request of other computers. Advantages हैं बैकअप, बैकअप रहता है, सिक्योरिटी है एंड स्टोरेज है, क्योंकि वो SERVER पे है। एग्जाम्पल आप इस फोटो में देख सकते हैं कि इंटरनेट है, कई हम अलग-अलग जगह से अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग ऑफिस हैं, अलग-अलग सब हैं। तो वो कुछ इंफॉर्मेशन, जैसे मैंने कुछ टाइप किया गूगल, किसी ने टाइप किया हीरो होंडा, किसी ने टाइप किया, अ, web server, तो वो इंफॉर्मेशन इंटरनेट से SERVER तक जाएगी। SERVER के पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन, तो SERVER उन, उन जो भी इंफॉर्मेशन हमने मांगी है उनको ढूंढ के हमें देता है। तो SERVER हमें सर्व करता है, सर्व करता है। जैसे मुझे, अ, होटल के अंदर जो वेटर होते हैं वो सर्व करते हैं, वैसे ही SERVER सर्व करने का काम करता है इंफॉर्मेशंस। ठीक है, जो भी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए, जैसे ये गाना मैंने मेरे को चाहिए तो ये गाना SERVER ढूंढ के हमें देगा, तो उससे रिलेटेड जितने भी गाने होंगे जो वो हमें आएँगे, वो हमारे रिजल्ट के रूप में हमारे पास मिलेंगे। तो आपको समझ आ गया होगा कि SERVER क्या है। SERVER, ये देखिए ये SERVER है, ठीक है, इसमें SERVER एक प्रोग्राम है, computer प्रोग्राम है। तो computer SERVER हमारे, हमारे computer से डिफरेंट कैसे है कि उसमें डिफरेंट चिप्स होती हैं, रैम ज़्यादा होता है, रोम ज़्यादा होती है, डिफरेंट चिप्स होती है। ठीक है, ये ये चिप्स देख रहे हैं आप। तो SERVER एक स्टोरेज की तरह काम करता है, क्योंकि पूरे वर्ल्ड का डेटा हमें स-, सर्व करना है, तो उसके लिए बड़ी-बड़ी मशीन्स होगी, कई सारे SERVER होंगे, कई सारे डिफरेंट टाइप ऑफ servers होंगे। तो जैसे भी ये पीसी आप देख सकते हैं, अभी मैंने बताया मोबाइल अलग-अलग जगह से वो SERVER हमें इंफॉर्मेशन ढूंढ के देगा, सर्व का काम करता है। ठीक है, एग्जाम्पल है फेसबुक, हमारा एग्जाम्पल है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ कि मैंने गूगल पे सर्च किया ये गाना, ठीक है, मैंने गूगल पे एक सर्च किया ये गाना, तो गू-, मैंने टाइप किया, वो इंटरनेट ने वो रिक्वेस्ट ली, इंटरनेट ने वो रिक्वेस्ट SERVER तक पहुंचाई, SERVER ने वो अपने डेटाबेस में ढूंढा, web server में ढूंढा, डेटा फाइल SERVER में ढूंढा, प्रिंट कहीं, मतलब इतने सारे SERVER वहाँ ढूंढा और हमें वो इन्फॉर्मेशन दे दी। ठीक है, तो इन्फॉर्मे-, हमें इंफॉर्मेशन मिल गई। तो SERVER नहीं होगा तो हमें इंफॉर्मे-, इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी, क्योंकि इतना बड़ा हमारा यूनिवर्स है, हमें विदाउट SERVER हम काम नहीं कर सकते, हमें इंफॉर्मेशन नहीं मिल सकते। तो इन्फो-, स्टोरेज, जो SERVER है वो एक स्टोरेज का काम कर रहा है।
फाइन। हमारा जो पीसी है वो लोकल SERVER है, क्योंकि उसमें उसका जो गाना है वो सिर्फ मैं सुन सकती हूँ, उसका जो इन्फॉर्मेशन है वो सिर्फ एक पर्सन तक लिमिटेड है। अगर हमें उसे कई पर्सन तक पहुँचाना है तो हमें उसमें अलग से चिप्स डालनी पड़ेंगी जिससे वो SERVER बनेगा और उसकी इंफॉर्मेशन हम जैसे स्कूल्स होते हैं, स्कूल का एक मेन SERVER होता है, उसमें सारे डेटाबेस होते हैं। जब भी अगर एक पीसी ख़राब हो गया, उसका डेटा मिट गया, तो उस SERVER से वो डेटा हम वापस ले सकते हैं। इसलिए बैकअप होता है, सिक्योरिटी होती है और स्टोरेज होता है। फेसबुक हो गया, फेसबुक का एक अलग SERVER है। फेसबुक में जैसे मैंने कुछ पिक्चर डाली तो मेरे फ्रेंड्स देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो पिक्चर है वो हमेशा के लिए सर्व हो गई, हमेशा के लिए स्टोर हो गई। कहाँ पे? फेसबुक के SERVER पे। यूट्यूब में कोई वीडियो मैंने डाली वो हमेशा के लिए सेव हो गई यूट्यूब के SERVER पे। तब मुझे कितना भी पुराना गाना चाहिए तो यूट्यूब का जो SERVER है वो निकाल के हमें देगा। तो गाइस क्लियर है व्हाट इज SERVER, काम कैसे करता है, काम कैसे करता है। तो अभी मैंने काम कैसे करता है, अभी मैंने एग्जांपल दिए इसके फेसबुक के एंड यूट्यूब के। तो SERVER के कई सारे टाइप्स होते हैं, मैंने अभी आपको बताया। अगर क्योंकि SERVER क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन रखता है तो फाइल SERVER अलग होगा, फाइल से रिलेटेड इंफॉर्मेशन रखेगा। web SERVER होगा, वेबसाइट से, वेब जितनी भी वेबसाइट होंगी उनके अंदर जितना भी डेटा होगा वो इमेजेस होंगी, हमारे फ़ोटोज़ होंगे। ये देखिए, ये हमारा, मैं, मैंने कोई भी, अ, फ़ोटो डाला, मैंने फाइल डाली, ये सब कहाँ जाके स्टोर होगा, ये सब, अ, इसको हम वेब होस्टिंग कहते हैं। ये सब कहाँ जाके स्टोर होगा, ये सब, अ, SERVER पे जाके स्टोर होगा। ठीक है, वेबसाइट्स हो गई, जितने भी हमने वेबसाइट क्रिएट की। तो इंटरनेट SERVER के पास इंफॉर्मेशन भेजता है, SERVER सर्व करता है हमें वो इंफॉर्मेशन। तो SERVER का मेन काम यही होता है, SERVER यही होता है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि SERVER हमें सर्च करके रिजल्ट देता है। फाइन गाइस, SERVER के टाइप्स मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ। Web, file, cloud, print, mail. Web server H T T P protocol पे काम करता है। मीन्स लाइक मुझे, मुझे इमेज बेस्ड कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो इमेज बेस्ड जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वो web SERVER से हमारे तक आएगी। ठीक है, वेबसाइट से वो इंटरनेट पे गई, इंटरनेट पे वो web SERVER पे जाएगी। Web server H T T P files के through, H T T P browser के थ्रू हमें वो चीज़ें देगा। ठीक है गाइस, हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के through. Mail server mail server एक computer सिस्टम है जो ईमेल भेजता है और प्राप्त करता है। मेल SERVER नेटवर्क में एक एप्लीकेशन या computer है जिसका काम क्या है? वर्चुअल पोस्ट ऑफिस। क्योंकि वो जितनी भी मेल्स हम भेज रहे हैं, जितनी भी जीमेल, हम ईमेल कैसे भेज सकते हैं, एनआईसी, ये सब क्या हो गया, हम मेल SERVER के थ्रू ये सब काम कर रहे हैं, ठीक है। ईमेल भेजना, लेना, जो वर्चुअल पोस्ट ऑफिस का काम करता है मेल SERVER. और जो भी हमारे पोस्ट ऑफिस काम होते हैं वो मेल SERVER पे होते हैं। सारी फाइल्स स्टोर्ड होती हैं फाइल SERVER में, आप देख सकते हैं जो भी फाइल, फाइल स्टोर्ड होती है, जो भी डेटा यूज़र फाइल्स होगी, डेटा जो कहाँ स्टोर्ड होती है, फाइल SERVER में। फाइल SERVER सिर्फ फाइल्स को स्टोर करता है, फाइल SERVER सारी फाइल्स को स्टोर करेगा जो भी हम मतलब बनाएंगे। cloud server क्या करता है, cloud server भी कई तरह के होते हैं और हर cloud server किसी विशेष कार्य के लिए बनाया जाता है। cloud server का एक ही अच्छा एग्जाम्पल है वीपीएस यानी वर्चुअल प्राइवेट SERVER, जिसमें आप किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके रन करा सकते हैं। Different type of cloud server होते हैं, इसको हम यहाँ नहीं पढ़ेंगे क्योंकि बहुत वास्ट है, इसलिए क्योंकि cloud server है ना उसका भी अलग से होगा। मैंने बताया कि SERVER बहुत वास्ट है, हम पूरे वर्ल्ड में इंफॉर्मेशन देनी है तो डिफरेंट डिफरेंट मशीन जरूरत पड़ेंगी। प्रिंट SERVER क्या करता है, कई सारे प्रिंट्स, जैसे computer है, कई सारे computer है, तो वहाँ पे एक प्रिंट SERVER अगर होगा तो वो प्रिंट SERVER क्या काम करेगा, उस प्रिंट तक वो इंफॉर्मेशन देगा और उन सभी computer की प्रिंट वो एक साथ निकाल सकता है, ठीक है। प्रिंट SERVER ये काम करता है, क्लाइंट computer से कनेक्ट करता है और ये computer से प्रिंट जॉब को एक्सेप्ट करता है। थैंक यू गाइस, आपको SERVER कंप्लीट समझ आ गया होगा। Thank you for watching, like subscribe, thank you.